दोस्तों नमशार आप सबी का बहुत-बहुत स्वागत आज हम इन दो हतेलियों पर एक आशिक विश्टेशन कर रहे हैं कि हतेली के भारी होने का या पतले होने का हमारी सफलता पर क्या परभाव पड़ता है मान लीजिये कि एक हतेली पतली है एक हतेली भारी है लेकिन दोनों हतेलियों पर भागे रेखा एक जैसी सुर्य रेखा एक जैसी लेकिन परिणाम अलग-अलग कैसे आए समझते हैं पहले उपर वाला हाद देखिए इस हतेली पर भागे रेखा बहुत शुब शनी परवर तक पहुंच रही है और सुर्य रेखा लग-बग पच्चिस के आज पास से जात तब को सफलता दे रही है नेचे वाले हतेली देखिए आप लोग यहाँ पर भी भागे रेखा बहुत शुब शनी परवर तक पहुंच रही है निर्दोई ऐसे ही सुर्य रेखा पतली और लग-बग पच्चिस के आज पास से जात तक को सफलता दे रही है तो दोनों हतेलियों में भागे रेखा और सुर्य रेखा एक जैसी लेकिन परणाम अलग-अलग आएंगे क्योंकि हतेली का भारीपन अलग-अलग पहली हतेली देखिए इसका साइड पोज देखिए यह साइड पोज बता रहा है कि हतेली भारी है हतेली भारी कब होती है जब हतेली पर मौजूद परवत अच्छ अवस्था में होते है तो हतेली भारी हो जाती है जब परवत उच अवस्था में होंगे हर एक परवत किसी खास ग्रह को रिपर्जेंट करता है तो अच्छा परवत मतलब अच्छा ग्रह मोटिय तेली अधिकतर ग्रह अच्छे जब ग्रह अच्छे होते हैं जातक को सपोर्ट करते हैं तो लाब अधिक मात्रा में कराते हैं और अगर हानी होनी होती है उसे कम मात्रा में होने देते हैं इसी लिए जो पहला हाथ है ना उसको ज़्यादा सफलता मिलेगी बनिस्पत नीचे वाली पाम के हैं नीचे वाली पाम पर भाग रेखा अतिशुब शुर्य का अतिशुब लेकिन जब हम हतेली को साइड से देखते हैं तो ये हतेली पतली पतली हतेली का मतलब है कि आदिकतर परवत समान्य भार के या अनिम्न दबे हुए हतेली पतली हो गई हतेली पतली का मतलब कि ग्रह आपके अनुकूल नहीं है जब जातक को ग्रहों का साथ नहीं मिलता तो उसे उतनी सबलता नहीं मिलती जितनी मिलनी चाहिए जितनी जुरु रिखा और भागे रिखा इशारा कर रही है क्यों देखे दोनों हतेली पर भागे रिखा एक जैसी लेकिन एक हतेली पर उसका मतलब है मोटी हतेली मतलब है कि सफलता की मंजिक तक पहुंचने के लिए आपके पास हवाई जाज है साधर के तोर पर तो आप मैय आना है ना तो दो डाइ घंटे पहुंच जाएंगे हतेली पतली हतेली पर सेम भागे रिखा लेकिन ये भागे रिखा आपको ट्रेन का काम कर रही है आपको बंबई पहुंचने में 24 घंटे लगेंगे इसी से समझ अज़कता है कि चाहे भागे रिखा सुरी रिखा दोनों हतेली पर अलग एक जैसी हो लेकिन हतेली का भारी पन हतेली का हलका पन सारा अंतर पैदा करता है भारी हतेली वाले को शुब परणाम मिलेंगे अच्छे परणाम मिलेंगे पतली हतेली वाले को कम शुब परणाम मिलेंगे अंतर हतेली का भारी पन हलका पन यद भी दोनों हतेलियों पर भाग के रिखा सुरे रिखा बिलकुल एक जैसी फिर भी परणाम अलग-अलग इसलिए भारी हतेलियों ना बहुत ही शुब वीडियो देखने के लिए आप से भी का बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू शुक्रिया झाल झाल